गुड मॉर्निंग आज हम न्यूट्रिशन इन एस्टेरिस या तारा मछली में पोषण के बारे में पढ़ेंगे। तारा मछली संघ इकाइनोडर्मेटा का एनिमल है, जो कि मैराइन वाटर में पाई जाती है। इसमें भी प्रीडेटरी टाइप ऑफ न्यूट्रिशन पाया जाता है। तारा मछली में फाइव आर्म्स होती है, पांच भुजाएं होती हैं, जिसके सेंटर में एक सेंट्रल डिस्क पाई जाती है। इस सेंट्रल डिस्क के अंदर शरीर के समस्त ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं। ये सेंट्रल डिस्क ओरल सरफेस पर पाई जाती है। तारा मछली में दो सतह होती है, एक जो समुद्री पानी के बिल्कुल संपर्क में रहती है उसे मुख्य सतह या ओरल सतह कहते हैं। दूसरी ऊपर की ओर होती है जिसे एबोरल सरफेस या अपमुख्य सतह कहते हैं। तो सेंट्रल डिस्क मुख की तरफ पाई जाती है, यह पेंटागोनल छिद्र होता है। मुख जो है वो इसमें पंचरंध्रीय स्ट्रक्चर है, हर आर्म से एक पोर निकलता है, इसलिए इसको पेंटागोनल स्पोर कहते हैं। इस पेंटागोनल स्पेयर को घेरे हुए एक झिल्ली पाई जाती है जिसे पेरिस्टोम कहते हैं। मुख के अंदर की तरफ जो पांचों भुजाएं होती है उसमें से मिजेंट्रीज निकलती हैं जो इस पूरे सिस्टम को सपोर्ट प्रदान करती है। मुख को घेरे हुए मुख पेपिला पाई जाती है जो कि पांच समूहों में होती है, जो कि माउथ को बहुत अधिक फैलाने में हेल्प करती है और वापस उसको सिकुड़ कर बंद करने में उसकी मदद करती है। इस माउथ पेपिला में स्पिंक्टर मसल्स पाई जाती हैं। माउथ को खोलने और बंद करने का कार्य इन स्पिंक्टर मसल्स के द्वारा होता है। माउथ एक बहुत ही छोटे से चौड़ी नलिका में खुलता है जिसे इसोफेगस कहते हैं। इसोफेगस आमाशय में खुलता है। आमाशय सेंट्रल डिस्क में एक थैले के समान संरचना होती है जो दो भागों की बनी होती है, कार्डियक स्टमक और पाइलोरिक स्टमक।
Cardiac stomach five lobed structure है, पांच पाली युक्त संरचना होती है। हर आर्म्स के सामने इसका एक लोब प्रेजेंट होता है। कार्डियक स्टमक की जो वॉल होती है वो बहुत ही पतली होती है, मस्कुलर होती है और उसमें बहुत सारे फोल्ड पाए जाते हैं। कार्डियक स्टमक हर आर्म के अंदर एम्बुलाक्रल रिजेस जो होती है उनके साथ मसल्स व कनेक्टिव टिश्यू के बने हुए लिगामेंट के द्वारा जुड़ी रहती है। इनको जोड़ने वाली जो लिगामेंट्स होते हैं उनको मिजेंट्रीज या गैस्ट्रिक लिगामेंट कहते हैं। इनके द्वारा आमाशय अपनी एक स्थान पर बना रहता है और हम कह सकते हैं कि कार्डियक स्टमक को सपोर्ट जो है वो गैस्ट्रिक लिगामेंट और ये मिजेंट्रीज जो है वो करती है। जब भोजन ग्रहण किया जाता है तो पूरा का पूरा कार्डियक स्टमक बाहर की तरफ उलट दिया जाता है। उस टाइम ये लिगामेंट जो है वो उसको एक लिमिट तक बाहर आने में सपोर्ट करते हैं। और ये प्रक्रिया इसमें जो मसल्स होती है उसमें कॉन्ट्रैक्शन और इसमें जो सिलोमिक फ्लूइड होता है उसके प्रेशर के द्वारा होती है। और इनको वापस कार्डियक स्टमक को जो अंदर खींचने का कार्य है वो रिट्रैक्टर मसल्स करती है। ये रिट्रैक्टर मसल्स एम्बुलाक्रल ग्रूव जो होती है उनके लेटरल साइड से जुड़ी हुई होती है। पाइलोरिक स्टमक, कार्डियक स्टमक का नेक्स्ट पार्ट जो होता है वो है पाइलोरिक स्टमक। यह एक छोटा सा भाग होता है, यह भी पंचभुजाकार होता है क्योंकि एनिमल्स में पांच भुजाएं पाई जाती है तो हर भुजा में पाइलोरिक स्टमक पाया जाएगा। पाइलोरिक स्टमक एबोरल सरफेस या अपमुख्य सतह पर आंत में खुलता है। पाइलोरिक स्टमक के प्रत्येक कोण जो होता है उसमें पाचक ग्रंथियां जो है उनकी एक डक्ट खुलती है। यह जो है पाइलोरिक सीका दो होते हैं, उनसे आके एक डक्ट बनती है जो पाइलोरिक स्टमक में खुलती है। पाइलोरिक सीका हर आर्म में इस तरह से पाए जाते हैं जो कि डायग्राम में दिखाई दे दे रहे हैं कि पाइलोरिक सीका जो है किस तरह से हर आर्म में व्यवस्थित होते हैं। पाइलोरिक डक्ट छोटी सी होती है जो कि पाइलोरिक स्टमक में आकर खुलती है। पाइलोरिक स्टमक इंटेस्टाइन में खुलता है। इंटेस्टाइन एक बहुत ही छोटी सी संरचना होती है क्योंकि इसमें डाइजेशन की सारी प्रक्रिया स्टमक में ही पूर्ण हो जाती है, तो इस वजह से इसकी इंटेस्टाइन बहुत छोटी होती है जो एबोरल सरफेस पर एनस में खुलती है। इसमें इंटेस्टाइन में दो या तीन छोटी-छोटी सीका निकलती हैं जो ब्राउन कलर की होती है, जिन्हें इंटेस्टाइनल और रेक्टल सीका कहते हैं। इन रेक्टल सीका में अंदर की ओर कई सारी सीका पाई जाती हैं। इंटेस्टाइनल सीका मेन या संभवतः एक्सक्रीशन में हेल्प करती है। एनस या गुदा यह एक बहुत छोटा सा छिद्र होता है जो एबोरल सरफेस पर सेंटर से हटकर स्थित होता है। इंटेस्टाइन इसके द्वारा बाहर की ओर खुलती है। इसमें से बिना पचा हुआ भोजन या अपचित भोजन बाहर की ओर निकाल दिया जाता है। ये डायग्राम दिखाई दे रहा है जिसमें एस्टीरिस की भुजा का ट्रांसफर सेक्शन है, जिसमें माउथ ओरल सरफेस पर दिखाई दे रहा है जो रिंग कैनाल से घिरा होता है। रिंग कैनाल के ऊपर की ओर चौड़ा कार्डियक स्टमक होता है। कार्डियक स्टमक के ऊपर हर आर्म में एक पाइलोरिक स्टमक है। पाइलोरिक स्टमक के ऊपर की ओर छोटी सी इंटेस्टाइन दिखाई दे रही है जो एनस के द्वारा बाहर की ओर खुलती है। तो इस तरह से एनिमल में यह इसके एलिमेंट्री कैनाल पाई जाती है। इसमें किस तरह की डाइजेस्टिव ग्लैंड्स पाई जाती है उसके बारे में भी बताया गया है। एस्टेरिस या तारा मछली की जो हर भुजा होती है उसमें एक जोड़ी पाइलोरिक सीका पाए जाते हैं जो डायग्राम में स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहे हैं। ये सीका जो होते हैं हर आर्म में इसकी अंतिम सिरा जो होता है, पॉइंटेड एंड जो होता है, उस तक फैले रहते हैं। प्रत्येक सीका में दो अनुदैर्ध्य मिजेंट्रीज पाई जाती है जो इनको उसमें लटकाए रखने में हेल्प करती है। इन मिजेंट्रीज के बीच में एक सिलोमिक कैविटी पाई जाती है जिसमें सिलोम रह, भरा रहता है। प्रत्येक पाइलोरिक सीका में एक हॉलो ट्यूबुलर स्ट्रक्चर पाई जाती है जिसमें दोनों ओर पार्श्व में छोटी-छोटी सीका की शाखाएं निकली हुई दिखाई दे रही है। जो डायग्राम में दिखाई दे रहा है कि पाइलोरिक सीका है उसमें साइड से छोटी-छोटी सीकाओं की नलिकाएं निकली हुई है जो आकर इसमें खुलती है और पाइलोरिक सीका एक दोनों आकर के एक जगह मिलते हैं और पाइलोरिक डक्ट का निर्माण करते हैं। पाइलोरिक डक्ट पाइलोरिक स्टमक में खुलती है। पाइलोरिक सीका में चार तरह की सेल्स पाई जाती हैं, जिनमें फर्स्ट है सिक्रीटरी या कणिकामय कोशिकाएं, सिक्रीटरी और ग्रेन्युलर कोशिकाएं। ये सिक्रीटरी कोशिकाएं जो है वो सिक्रीशन का काम करती है, जिसमें प्रोटीएज, एमाइलेज और लाइपेज का सिक्रेशन होता है, जो प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट को डाइजेशन में हेल्प करता है। सेकंड नंबर पे इसमें स्टोरेज सेल्स आती हैं, जो स्टोर करने का या संग्रह करने का, संचय करने का काम करती है। वसा, ग्लाइकोजन और पॉलीसैकेराइड्स प्रोटीन के रूप में, खाद्य पदार्थों के रूप में इसमें संचित किए जाते हैं। थर्ड है म्यूकस सेल, यह म्यूकस का सिक्रेशन करती है। फोर्थ है करंट प्रोड्यूसिंग सेल्स, ये कोशिकाएं इनके सीका की गुहाओं में पचे हुए भोजन व अन्य तरल पदार्थों का सर्कुलेशन में हेल्प करने के लिए करंट प्रोड्यूस करती है, जिससे, जिसमें लंबे लंबे फ्लैजला पाए जाते हैं। नेक्स्ट है फूड एंड फीडिंग। तारा मछली एक कार्निवोरस जंतु है जो छोटे-छोटे एनिमल्स को खाता है। इसमें इसके भोजन के रूप में यह कई प्राणियों को अपने फूड पार्टिकल्स के रूप में ग्रहण करता है। इसमें भोजन ग्रहण करने का तरीका बहुत ही अलग से होता है। छोटे प्राणियों को यह अपने ट्यूब फिट के द्वारा घेर कर और डायरेक्ट मुंह में डाल देता है और उसको खा जाते हैं। अगर कोई बड़ा एनिमल होता है तो उसके फीडिंग का मैकेनिज़्म इसमें अलग होता है। बड़े प्राणी को ये अपनी दो भुजाओं के द्वारा पकड़ लेता है और कार्डियक स्टमक को बाहर की तरफ उलट देता है। जब कार्डियक स्टमक उस एनिमल को ऊपर आ जाते हैं तो पाइलोरिक सीका के द्वारा पाइलोरिक डक्ट से होते हुए एंजाइम्स का सिक्रेशन होता है। वो एंजाइम इस कार्डियक स्टमक से होते हुए उस एनिमल्स पर आ जाता है, जिससे कि वहाँ पे उन फूड का डाइजेशन <clears throat> शुरू हो जाता है।
भोजन के जब डाइजेशन हो जाता है तो उसमें कार्डियक स्टमक को वापस अंदर खींचने का काम किया जाता है। यह बाहर निकालना और अंदर वापस आने का कार्य रिट्रैक्टर और प्रोटेक्टर मसल्स करती है। Star fish जब मोलस्का की बाईवाल्विया जो सीपियाँ होती है उनको जब खाता है तो उन सीपियों को भोजन के रूप में ग्रहण करने का तरीका इसका बहुत ही अलग से होता है। सीपी जब इसके फूड पार्टिकल्स के रूप में इसके पास आती है तो तारा मछली उस पर चढ़ जाती है और उसको इस तरह से घुमाती है कि उसके जो वाल्व है वो तारा मछली के मुंह के समीप आ जाता है और वो उसको खोलने की कोशिश करती है। तारा मछली तब तक अपने प्रयास जारी रखती है जब तक कि सीपी की पकड़ एडक्टर मसल्स पर धीमी नहीं हो जाती और वो उसको कसकर बंद करने में शिथिल पड़ जाता है, तो उस एनिमल्स को वो खींच करके अलग कर देती है अपनी भुजाओं के द्वारा और उसके ऊपर अपने कार्डियक स्टमक के द्वारा फूड पार्टिकल्स को डाइजेस्ट करके खा लेती है। एस्टीरिस में डाइजेशन एक्स्ट्रा सेल्यूलर होता है। एक्स्ट्रा सेल्यूलर डाइजेशन के साथ साथ इसमें पाचन की क्रिया शरीर के बाहर होती है। जब भोजन पकड़ लिया जाता है तो कार्डियक स्टमक बाहर की ओर उलट लिया जाता है और उसमें से पाइलोरिक सीका के द्वारा पाइलोरिक डक्ट से होते हुए सिक्रीटरी एंजाइम्स जो हैं वो भोजन पर छोड़ दिए जाते हैं। वहाँ पर भोजन का डाइजेशन शुरू हो जाता है। प्रोटीएज प्रोटीन का, एमाइलेज कार्बोहाइड्रेट का, लाइपेज फैट पार्टिकल्स का पाचन करते हैं। अंदर की तरफ जो मेसेंट्रीज होती है उनमें कॉन्ट्रैक्शन की क्रिया होती है जिससे कि पचा हुआ भोजन आहार नाल में लिया जाता है। इस पचे हुए भोजन के साथ साथ में कुछ सेमी सॉलिड फूड भी ग्रहण कर लिया जाता है। इस सेमी सॉलिड या अर्धपाचित भोजन को शेष पाचन अंदर आमाशय में या स्टमक में होता है। पचे हुए भोजन का कुछ भाग सिलोमिक फ्लूइड में विसरित हो जाता है जिससे कि यह पूरी बॉडी में सर्कुलेट कर दिया जाता है। कुछ भाग इसमें जो ये पाइलोरिक सीका होते हैं उसमें चले जाते हैं, जहाँ यह भोजन में वितरित कर दिया जाता है। कुछ फूड पार्टिकल्स इसमें स्टोर सेल्स जो होती हैं उसमें स्टोर किया जाता है या संचित कर लिया जाता है। भोजन का जो अवशोषण है, एब्जॉर्प्शन है, वो पाइलोरिक स्टमक की जो ये सीका है उसमें पूरा हो जाता है। इसी वजह से इसमें इंटेस्टाइन बहुत छोटी होती है। कुछ एब्जॉर्प्शन इंटेस्टाइन में हो जाता है और अपचित भोजन एनस के द्वारा और माउथ के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। तो इस तरह से एस्टेरिस में फूड का डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन और इजेशन होता है। Thank you.